हेलो दोस्तों दोस्तों जैसे पिछले साल जून 2023 में कोरोमंडल एक्सप्रेस ट्रेन दूसरी लाइन पर जाकर एक मालगाड़ी से टकराकर उसका एक्सीडेंट हो जाता है, ठीक उसी तरीके से हमारे भारत में आज दोबारा एक ट्रेन का एक्सीडेंट हुआ है। दोस्तों आपको बता दूं, मैसूर दरभंगा एक्सप्रेस 11 अक्टूबर को 75 kmph पर चल रही थी और तभी सामने ग्रीन सिग्नल मिलता है ट्रेन को, इसलिए लोको पायलट ट्रेन को भागते हुए ले जाता है, लेकिन ट्रेन का ट्रैक दूसरे साइड में मुड़ जाता है और ट्रेन दूसरे ट्रैक पर आ जाती है। इसके बाद ट्रेन सीधे जाकर मालगाड़ी से टकरा जाती है। ऐसे में दोस्तों बताया जा रहा है कि जो पैसेंजर ट्रेन के स्टाफ थे वह सुरक्षित है, लेकिन इस हादसे में ट्रेन की 12 कोच डिरेल हो गई। इसके अलावा दो कोच में आग भी लग गई। दोस्तों अभी तक इसमें 23 लोग इंजर्ड हुए हैं जिन्हें अस्पताल पहुंचा दिया गया है। दोस्तों यहां समझने वाली बात यह है कि अभी सिर्फ एक साल हो रहा है कोरोमंडल एक्सप्रेस के हादसे को और बीच बीच में थोड़े बहुत एक्सीडेंट छोटे मोटे हुए हैं। ऐसा नहीं कि एक साल भी ढंग से इंडियन रेलवे रही हो और अभी यह इतना बड़ा हादसा हो गया। दोस्तों जो हादसा हुआ है, अगर कोरोमंडल एक्सप्रेस ट्रेन की तरह इसमें भी कोई तीसरी ट्रेन आ जाती चपेट में तो फिर क्या होता। बाकी दोस्तों यहाँ पर एलएचबी कोच अपना प्रदर्शन दिखाई है, क्योंकि भले ही यह एक के ऊपर एक चढ़ गई है, लेकिन इनकी स्ट्रेंथ इतनी थी कि यह कोच कैप्साइज नहीं हुए। बाकी दोस्तों जो यात्री थे उन्हें स्पेशल ट्रेन के द्वारा भेज दिया गया है और ज़रूरत की चीज़ भी प्रदान की गई है। दोस्तों अंत में मैं एक बार रेलवे से एक प्रश्न करना चाहूंगा कि आखिर यह गलती हुई कैसे? पिछले बार की तरह इस बार भी रेलवे स्टाफ नहीं कुछ गलती की थी, और अगर हाँ तो आखिर क्यों इन्हें ढंग से ट्रेनिंग नहीं दिया गया है या फिर कोई दुश्मनी निकल रहे हैं। दोस्तों अभी जितनी अपडेट मुझे पता थी मैंने आपको बता दिया, बाकी जो भी निकाल कर आएगा जानकारी वह मैं आपको अगले वीडियो में ज़रूर बताऊंगा। बाकी मैं प्रे करता हूं कि अब ऐसा कुछ भी ना हो हमारे भारतीय रेलवे के साथ। जय हिंद दोस्तों, मिलते हैं अगले वीडियो में।